नाम राहुल गांधी यह राहुल सावर कर नहीं और हम लोग सच्छाई के लिए कभी माफी नहीं नहीं है राहुल जी क्या गलत बोलेट क्या लेलित मोधी पैसा लेकर नहीं भागा क्या निडव मोधी पैसा लेकर भागा क्या गुजराती बिज्नस निजार क्रोर किसं के तह हैं जो अंडानी के बिजनेश में लगाया घरNow करें बनाया था कांग्रेस पार्टी के सायोग से लालु जी बिहार में कई पर मुख्य मंत्री बने और उनके बेटा बिहार के उत्मुख मंत्री बने हुए इसलिए अब कहरें कि लालु जी को हम रोकने का प्रयास के वह ऐसा बात नहीं है तो उन्हें कांग्रेस के पूर्वराष्टिये ध्यक्स राहूल गांधी की सदस्ता चली गई है उनकी सजा हुई है और उनको जमानत भी मिल गई है यह इस पर जो है विपक्स काफी हमलावर है और विपक्स लगतार है आरोब लगा रहा है सरकार पर केंद्र सरकार की केंद्र सरकार जो है संभिधान का दुरुपयोग कर रहे और भी कही तरह की बात चल रही है इस सभी मजबूत यह नहीं होता लेकिन यह पराच ड़ा साफा साब्द में नहीं है सब्सक्राइब करने से बच क्यों है और जेपीसी देश में पहली बार थोड़ी आई है चार बार जेपीसी का गठन हो गया है और बीजेपी के नेता अटल विहारी बाचपई के सरकार में भी जेपीसी का गठन हुआ है तो फिर मोधी जी को बताना परेगा कि वह 20,000 क्रोर कि किसके थे जो अंडानी के बिजनेस में लगाया गए वह बिजर को किसके थे इस पर एक बहस चिड़ी हुए सोसल मीडिया पर भी और पबली डोमेन में कि जब लालुयादव सांसथ सांसा सारम से तब उनकी सदस्ता की बात आई थी तब राहूल गांधी जो है बिल को फार यह थे इसी तरह का बिल लाने की बात हो रही थी संसद में तो अभी इतना हल्ला क्यों जब राहूल मामला होता है तो चुप हो जाते हैं और अपना मामला होता है तो पूरा हल्ला करते हैं कहीं न कहीं इस बात को मीडिया भी और भाजपा के नित और था कति जो लोग है वो गुजराती बिजनेसमैन जो लोग है पैसा लेकर नहीं भाग है तो जब सही बात पो सही को सही बोलने पर राहुल जी का सदस्ता रधा इस पर दुख होता तुछ दिग्कत यहां कि वह सजा वाली बात हुई थी उसमें भ्रष्टाचार का जिक्र नहीं था यह भी तो उसमें सुधार हो सकता था कि ब्रश्टाचार का मामला आएगा तो यह इसके लिए अलग बनेगा और जब मानहानी के बात आएगा तो ब्रश्टाचार पे ही क्यों आप लोग अड़े हुए कि उस टाइम का प्रस्थिति कुछ और था या फिर लालु यादव उस टाइम जो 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 इसलिए अब क्या किजिएगा तो उपाई नहीं है दो एड चोबिस में भी उपाई नहीं है अब 25 तो ब्रांसवा का ही राजों मैं अब हो सकता है तब 29 में कुछ मामला सेट हो सकता है आप बोल रहें यह आपको चुपाए ही नहीं है तो उन्हें पर इस दिन विंति आरतों किजिए आनन फानन में अपने नुसार को चला रहे हैं हर जज आपका गुलाम नहीं होगा हर जज को किसी मंत्राले बैठने का जलसा नहीं है कोई ऐसा इमंदार है हम लोग केस को लेकर सुप्रिंग कोट और भी चले उची सदन है जहां जाहां लोग यह कर रहे हैं कि राहुल गांधी को माफी मांग लेना चाहिए था क्योंकि जब तक आपकी चुनाओं नहीं लड़ पाएंगे सदस्ता नहीं रहे पाएगी तो आप लोग क्या करिए का नाम राहुल गांधी यह राहुल सावरकर नहीं और हम लोग सच्छाई के माफी करता ही नहीं चलिए तो सच के लिए माफी नहीं मांगेगे और राहुल गांधी के सदस्ता चली गई है इस पर आने वाले कल जो होने बाला है चुनाओं 2024 में उस पर क्या असर पड़ेगी वह तो आने वाला बक्ति बताएगा बहराल आपको मरें बाचित के सालगा य कर दो